हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं CID, focus on high, Sony Entertainment Television Bar अरे मायरा, तुम के रही थी ना, इस बंगलो में बहुत सारी आत्माएं होती है अज देख ही लेते हैं, कैसी होती है ये आत्माएं मेरे बात मानू समिता, प्लीज नहां से वापिस चलो मेरे पापा ने इस बंगलो के आस पास पर जाने के लिए मना किया है उन्होंने या पर आत्माओं को देखा है अरे मायरा, तुमने उस वीडियो में देखा था ना, क्या कह रही थी वो अगर हम आत्माओं से अच्छे से बात करना चाहें, तो वो हमें लुक्सान नहीं पहुचाती हाँ, उल्टा हमारी मदद करती है और मेरी तो बहुत सारी विषोज है तुम लोग को जाना है, तुम जो, मैं वापस जा रही हो अरे मायरा, एससे कैसे जा रही हो हम तुम्हारी कॉल्नी में आया है और तुम हमें छुड़के जा रही हो मायरा, चलो तू चलो, कुछ नहीं होगा, चलो. Come on, यार, चलो ना. चलो. चलो, माईरा. यह देखो, कितनी डरावनी डरावनी चीज़े हैं, दिवार पर, है ना? हाँ, कई आत्मा आए ना हो. अरे, आत्मा देखने के लिए तो हम यहाँ आए हैं. रुको, मैं बुलाती हूँ. हेलो, आत्मा? आत्मा, आप कहा हो. देखो, अगर आप हो, तो प्लीज रिप्लाई दो. अरे, हस मत, आत्मा को बुरा लग जाएगा. हेलो, नमस्ते, मैं समीता बात करी हूँ. देखिये, हमें जानना है कि आत्मा है या नहीं. कोई है, तो प्लीज रिप्लाई कीजिए. समीता यार, प्लीज ये सब छोड़ और घर वापिस चल. अरे, मायरा, आत्मा वा आत्मा कुछ नहीं, ये सब अफवा है. रूमर्स ओनली, नाथिंग एल्स. और मैं गॉड्ड, कोई था? हाँ, शाइद इंदर नहीं आ रही है. अब क्या करें? लगता है, फार्स के अम लोग फागए आते. पागए आते. पागए. मायरा, मायरा कहा है? मायरा? मायरा, मायरा, तुम, तुम कहा हो. मायरा? सिमित्तर रानु, कहां परो तुम लोग? मायरा, मायरा, मायरा. यह दर्वासा कैसे बंद हो गया? तुम कह ओ, मायरा? कोई दरवासा खोलो? फ्लीज, रानु, स्मित्टी, कोई तो दर्वासा खोलो! मायरा, मायरा, मायरा कहा हो तुम? मायरा, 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 कहा हो! कीसे खोलो इस दरवाजे को कुछ समझ में नहीं नहीं भी था कोई दरवाजे खोलो प्लीज रेन उसमें कोई तो दरवाजे कोलो मेरा थे मैं कुछ होतरा तो Carrity नहीं हम अ कुछ हुआ तो नहीं थूठ हो ना हाँ यह से पागो प्लीज न किल रचले ह् год पादो प्रफ पंज पादो कर दो कर रहे हैं कि अप लोग मुझे यकीनी नहीं हो रहा हूं मैं अमेरिका से भागा भागा यहां आया हूँ यह सब सुनने के लिए हम मजाक नहीं कर रहे हैं हम पर क्या बीत रही है यह हमें ही पता है तुम्हारे भंगले की आत्माओं ने हमें परिशान करके रखा हुआ है वाइरा बेटा, याँ पर आना तेक रहे मेरी बेटी के हालत, ये अपने दोस्तों के साथ तुछा तुम्हारे बंगले पर गई थी, बाकि सब की भी यही हालत हुई पड़ी है तुम्हारे बंगले की आत्मावने मेरी बेटी और उसकी सहिलियों को परिशान करके रखा हुआ है मुझे समझ में नहीं आ रहा है मेरे बंगले मेरी परमिशन के बगार घुषने की जरूत क्या था सूरज, हमारी बात को समझो तुम युएस में रहते हो लेकिन हम लोग यहां पर रहते हैं यह सब हमें जेलना पड़ रहा है चीक है अगर आप लोग को मेरे बंगले से इतनी प्रॉब्लम हो रही है तो मैं उसे बेची देता हूँ कम से कम कोई वहां रहेगा तो आपकी आत्मावली अफ़ा है तो खतम हो जाएंगी नंसेंस हमें मन्जूर है मैं तुम्हें एक ब्रोकर का नंबर देता हूँ वो तुम्हें इस जगे की अच्छे से अच्छी कीमत दिलवा देगा आज ही फोन करो अरे भाई बोला ना बंगले के मालग सूरज जी आरहे हैं अरे मैं नहीं जाओंगा बंगले अंदर भाई तुम्डेंशन मतलो में जल्दी आ जाओँगा अचा तुम फून रखो लगता सूरज जी आ गए आई ए शूरज जी आये नमस्कार नमस्ते आई आई शुकिलाल जी मैं आपको बंगला अंदर से दिखाता हूँ फिर कीमत लगाईगा इसकी ठीक है? मैं क्या बोलता हूँ सूरज बाबू इंगला के कल सुभे देख लेंगे भी बहुत अधिरा हो गया है शुकिलाल जी अप कावाल कर दें चलिए ए भगवान रक्षा करना है मेरी बचा लेनी है सूरज बाबू पता नहीं इस बंगले के अंदर जाने के लिए मेरा दिल गवाही नहीं दे रहा है सुकिलाल जी आप कुछी बोलें बंगला मेरा है मैं आपके साथ हूँ चलिए क्या बता हूँ कुसमत बता ही आईए देखिये सुकिलाल जी ये बंगला कभी यहां मेरे अम्मा बाबू जी भावी भाईया और उनका प्यारा सा छे साल का बेटा सोनू रहते थे और आज अरे सुरज बाबू एक थो रहत का वक्त है और उपर से आप ये गुजरे हुए लोगों की बात करें ये ठीक नहीं क्या आप बसुरज बाबू कुछ नहीं इतने दिनों बाद आया था तो पुरानी यादे ताजा हो गई मम्मी कहा हो तू ये बंगा तो खाली था इन आवास कहा से आरे यहां आओ ना मम्मी ये आवास तो सोनो के है कहा हो तू लेकिन वो तो मर चुका था यहां आओ ना अरे इस दरवात के से बंदुआ मम्मी कहा हो तू ये क्या हुआ कल रात इस हवेली में आय थे मेरे पती और अब तक घर वापस नहीं लोटे है अरे लेकिन रात के समय हवेली में जाने के क्या जरूरत थी पता है न सबको हवेली में आत्माएं गुंती है लेकिन इन मर्दों को समझाय कैसे चलिए न मेरी मदद कीजी मेरे पती को जोड़ने में मदद कीजी अभी तो दिन है ना भेंजी कोई भी अपनी जान खत्रे में नहीं डालेगा ये भूत प्रेत आत्माएं इनके लिए क्या दिन और क्या रात वो कभी भी किसी की जान दे सकते भाई साब कैसे मर्द है आप मैं इतने दूर से आया हूँ मेरे पती अंदर फसे है आप लोग कोई मदद के लिए तयार नहीं है पैंजी आपके पती के चक्कर में अगर किसी को कुछ हो गया तो क्या आप उसकी जान वापस कर पाएंगी नहीं ससांग भाई मुझे लगता है हमें इनकी मदद करनी चाहिए हम एक काम करते हैं हम सब साथ में चलते हैं अवेली में हाँ बात तो यह बिल्कुल ठीक कह रही है देखो हमारे पास डंडे लाठियां भी है अगर कोई खातरा होगा तो वो आपस में मिलके निपट लेंगे ना हम सब मगर चलो, मैं भी चलती हूँ साथ में चलो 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 अब इतने बड़े बंगले में कहा ढूनेंगे आपके पती को शजगवाई, वो बेखो इसे मेरे पती के गड़ी है सुनो, पुटो पुटो ना, पुटो पुटो ना हो गया इनको उठो चलो डोटो के परस चलते हैं चलो हे बगवाण, इनकी तो सांते बंद है क्या? यह यह अब नहीं रहे नहीं रच्चु के बापा यह अबने क्या कर दिया? क्यो जोड के जले गए मुझे यह यह क्यो रहा चलो चलो यहसे अरे मेंड रहा अरे ममाह लोट भी मैना चाते हों गया क्योटो यहसे वर्ना तुम लोटोगाई यह तु प्रभा है यह तु मर्चुगी थी यह उसके हत्म है जलो परको है अज़िज़ आते, वा, अज़िघा, वा! वा, आपने वा, आपने वा, यह तुपर माते, वेटे के यह असमा में एक्वे है! आउर। जान लेली, आत्मानी मेरे पत्ती की जान लेली। आपती हो रच चुके पापा को सांज़न भाई, सांज़न भाई जल्दी से एडी को फौन करो मैं सी एडी को फौन करू qaam? आप इस कॉ लोजिके शेकरेटरि हो अंदर लाश है आरे, आपको नहीं करोगे तब कौन करेगा? जल्दी से करो. हाँ, सुस्संग भाई, प्लीज जल्दी कीजिए. हाँ, हाँ, करता हूँ. हेलो, सी आइडी? पुद्धिने सी आइडी आगी. किसे फोन किया था मैं? साभ, नेरा नाम शेशांग है. मैंने फोन किया था. इस घर में आत्मा है साभ है? अरे, तो क्या हम कोई उजह और बाबा हैं जो हमें आपने फोन कर लिया? नहीं साभ. अंदर आत्मा ने खोन कर दिया है. अंदर लाश पढ़ी है साफ? लाश? इसकी लाश? मेरे पती की लाश है साफ, कल रात वस मनुँ सावेली में आये, लेकर लाट कर नहीं आये, और जब हम लोग आँ अंदर है, वो मरे हुएते हैं देखिये, आप समाली अपने अपको, आप सबने देखिये लाश? जी, हाँ, चलिए, दिखाए, यह का है? सर, मैं क्या बोल रहा हूँ? मैं और पंकज बाहर से निग्रानी रखते है, यह सावेली की. वो, क्यो? सर, अगर अंदर से आत्मों भग्के भाहर आएगी, तो अमनों पकड़ लेंगे ना? हाँ, कोई ज़रत नहीं, उनों चलो अंदर. सर, तहां पे कितनी शांती और सम्नाना है? आत्मा रात में जाकती है, और दिन पे सुती है. अगर अभी उड़ गई, तो सब को सुला देगी. उस, उस अलमेरा के पिछे है थे साब. यहां तो कुछ भी नहीं है. कहां है लाश? देखेंगे. नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने तो यही देखी थी. हम समने देखी थी लाश? यही पर तो थी, अलमीरा के बीछे. तो फिर कहां गई लाश? आपके बदी यहां क्या करने हैं आजे? ब्रोकर थे वो. इस इस हावेली का मालिक सौधा करना चाहता था इसका. क्या नाम था मालिक का? जी सूरज. इस बंगले के बाकी सब लोग तो मर चुके हैं. बस सूरज ही जिंदा था. और सर, वो वीदेश में रख रहे हैं. यह देखो, अभी अभी का है, जादा देर नहीं हुआ है. इस बंगले के मालिक सूरज, उनका नंबर तो होगा ना आप लोगों के पस? हाँ साफ. जाद नंबर दिन जी, पंगज. 119-282-440. कॉल करो ना. आप लोग प्लीज बाहर जाएए. हमें इस बंगले की तलाश लेनी है. चलो भई, इनने अतना काम करने दो. यां है, टिको. सर इसका स्क्रेन तो तूड़ गया है इसका मतलब सूरज उस ब्रोकर के साथ यहां है था और यहां पे जो हाता पाई हुई उसमें शाद वो भी शामिलता मगर इस सूरज गया का और उस ब्रोकर की लाश का है एक काम करो गुणड़ो आसपास चान मारो कोई आया के पीछे से अरे पल्टो मत पल्टों के तो आत्मा जपन लेगी तू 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 जा आप खुळो आप सीनियरो प्लीज पंगज हमें पूरा एरिया चान मारना है यहां से हम दोनों के रास्ते अलग तू उधर मैं इधर नमस्ते प्लाओ झाल यहां प्लाओ प्लाओ यहां यहां अड़ यहां लिए यहां पर एक अत्मा है और हमारा पीछा कर रही है अज़ हमें दिखनेरी सर आपकाज अब इसा आत्मा से बाहर आ जाओ आज तक अभी तुम साबित कर पाया हो कि एत्मा है है सर अगर आत्मा सामने आगई तो क्या मैं थाबित करने के लिए जिंदा रहूँगा अगर अब तुम जिंदा हो ना वात्मा नहीं है चलो सर आपर भी कुछ पता चला नहीं सर सर मैंने सारा कमरा और हॉल दिखले मगर डेड बॉड़ी और सूरज का ही नहीं दिखे ये क्या गसितने का निशान लगता है यहां से किसे को गसित के ले जाये गया है सर कसितने के निशान इस अलमीरा तक है हो सकता है उस ब्रोकर की लाश इस अलमीरा में हो इसमें तो कुछ भी नहीं है खाली है सर में अगर कसितने के निशान तो यहीं तक है यह हवा का से आ रहे है लगते सल मेरा के पीछे कुछ है वो, सीडिया है? सर्फ सीडिया है, और कुछ नहीं है, चलिए नहीं आते वंदर, चलिए यहाँ प्रूणूड़ आसमास्वाइश्या यहाँ प्रूदू यहाँ प्रूदू यहाँ प्रूदू सर्फ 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 तरदे आइए सर्फ यहाँ आपे रॉन्ना बड़ी बेरेमें से मारायाश्या जानवर भोगा जो से खेंच कर यहां लाया और खाट काया ने मैयूर यह आदमी के दातों के निशान है जानवर नहीं सर मतलब यहां को यह आदम खोड़ था हो सकता है यह फून अभी तक सूका नहीं है जादा देर नहीं हो ऐसे काटे हो है मतलब वो आदम खोड़ इसे काट कर यहां किसी कम्रे में चुप गया है यहां या फिर कोई और दर्वाजा होगा इस भंगली से बाहर में निकलने का देखो जारब सर्थ हाँ सखिये विथिर बहार जाने का रास्ता हुआ है हुआ है हुआ है अधर भाई उतर मजाना वावें पुंड़ी कटी हुए आत्मा बेड़ी हुए यह पेड़ पेड़ पे वह मास का पंकर जा आत्मा नहीं जो लोग आत्मा में विश्वास करते हैं वह ऐसी बेमतलिक भी चीजे करते है मा कहती थी बेटा कोई बाहदुरी का काम करके आना उसे क्या बताऊंगा क्या आलत है मेरी मैयूर नहीं सर में बाहद। आदू है वो आदूम को, एंसानों के एंसान को खाता है, बहुत फूप लगी है, चुरियो भूप मैं मिठाता हूँ क्या है, मुझी जाना है, मैं लोगों की बीच में ने रहता, मैं जाओंगा जेल जाएगा तू, और फासी होगी तुझे इस ब्रोकर को मार डाला और खाटे मैं किसी को मारता नहीं, मार यह व इंसान को खाता हूँ छूट पन बहुल जूट, जूट क्यों बोलूँगा? नहीं? मैं जूट नहीं बोलता जाएग मैं गल्ती करता नहीं हो तो मैं उसको मानता नहीं, समझा? अरीद, तो हम तुभारी बात कसे मान लें? मात मान, मात मानो, लेकि जो सच है, वो सच है मैं आदम खोरू, खून ही नहीं, लाश को खाता हूँ, खून नहीं करता, समझा? पहरू की निशन? तुझे पता कैसे चला कि यहां इस बंगले में लाश है, हाँ? मैं आदम खोरू, इस वज़े से मेरे घर परिवार ने मुझे निकाल दिया कि यह खुपिया रास्ते से इस हवेली में हर दिन आता हूं में आज भी आया देखा, आत्मा की डर से लोग भाग रहते हैं मुझे यह उलास दिखी, और उसको लेकर आया और यहाँ बैटकर खा रहा था, जब तक तक तुम लोग आगे और मैं भाग रहा इस ब्रोकर के साथ दूसरा आदमी भी था, कहा है वो? जिन्दा है? शर! बदा सुरेशी, क्या हुआ था यहाँ पे? सर, मैंने इस मनुस भंगले को बेचने के लिए उस प्रोकर को बुलाया था लेकिन जैसे हम अंदर आये, किसी ने पीछे से जोर से मेरे सर पे मारा सर, उसके बाद मुझे कुछ भी आनने है सर, जरूर उस आत्मा ने अमला किया होगा हाँ सर, सुरज इस बंगले को बेचना चाहता था शायद ये बाद आत्मा को बूरी लग गई होगी इस हवेली में आत्मा है, इसकी अफाच चारों थरफ ऐसी फहली है कि इसका दाम 10 करोड से सीधे 2 करोण पर आ गया है फिर भी मैं इस मनुस बंगले को बस बेचना चाहता हूँ इस बंगले को तो मनुस क्यों कह रहे हूँ ऐसा यहाँ पर क्या हुआ है क्योंकि इस बंगले ने मुझसे मेरा पुरा परिवार थी लिया आज से तीन साल पहले मैं अमेरिका में पढ़ रहा था और अचानक मुझे ख़वर मिलती है कि मैंने पुरे परिवार में खुद कुशी कर लेकिन लेकिन कर राच जब में उस ब्रोकर के साथ आया तो मैंने उस मिरर में अपनी भावी प्रभा को देखा था सुराज तुम्हें पुरा यकीन है कि तुम्हें इस आयने में तुम्हारी भावी प्रभा को देखा था हां सर यह वही आयना है तेजी सर इसके बात मुझ पर हमला हुआ इसके वह से मेरी आखों का गग अंदेरा शागे यह बात है इस आयने के पीछे तो यह खुफिया रास्ता है पेड़ी, पंकच, तुम दोनो इस तरफ देखाओ सर, मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ, इनके साथ भी तुम एक सेडी ओफिसर हो, बच्चे नहीं जाओ, जाओ सरफ, देखो सरफ कोई आत्मा मिलती है क्या पंकच, इस बंगले के अंदर कोई ज्यादा ही खुफिया दरवाजे है कोई अलमेरा से होके बेस्मेंट में खुलता है तुम कोई आईने के पीछे से पैसेज में कमाल है पंकच, एक कामकर, दरवाजा खोल और देख, कम्रे के अंदर कोन है इसलिए मैं तयासर के पास जाड़ा चाता था अरे, आप सीनियर हो, फोड़ी तो बादो ली दिखाओ, आर जाके खुलों ना सीनियर? कौन सीनियर? साथ में मिलके दरवाजा खोलते है यह बात याद रख ना? एक मने इधार आणा, सरा दर देखो, दर देखो आगे जाओ खुलो दरवाजा सीनियर हो, यह? कोई नीए पंकच, तू भी वही देख रहा है जो मैंने देखा सर, मैं देखना तो नहीं चाता था मगर मैंने देख लिया क्या? औरत की आत्मा आत्मा प्रवफए नहीं प्रवफ़ो प्रवफ़ो? प्रवफ़ो? प्रेशर, प्रेशर फ्रेणीस, धुल, उपल, वो देव pł ambitious! फ्रेणीसर! फ्रेणीसर डियाaría, प्रेणीसर! मैं तुम्हें आत्मा दीख्याओ? यह पाउडरें पाउडरें पाउडर eigeneओन, चेहरेपे लगाने वाली पाउडर costume मैं घिर्गी आष़़ में. मेकडोब कहसे मा मेकडोब के फिर कुम कर रहा था? संपीकर और सावंड सिस्फून के साथ में पाइटी कून कर रहा था? सु अफ़ बस आजया थहाई अजयाओ Inspector क्योर दजयाओă क्योर्ज़ शन से घ्झा इस अब्सब्स क्योर क्योर है हार! क्योर्ब ž重要 bless you is इन्होंने कुछ नहीं किया है, माफ कर दो इनको, इन्होंने कुछ नहीं किया सार्थ कौन है आप? मैं इनकी मौसी हूँ, इनको जाने दो सार्थ कुछ नहीं किया है बहुत हो गयी आत्मा का नाटक, चलो, पुर्वे, ले चलो ने Mr. Suraj यह है आपके परिवार वाले है, जिंदा है यह और आत्मा बंकर लोगों को डरा रहे हक भाभी, सोनुं, आपलोग जिंदा है मेरी भाभी जिंदा है सोनु어 सुनुठ invited to वह आगोन तिरह लग लग श soupर है मेरी भाभी हो सोनु जिंदा है अब भावी, यह ऐसी हरकत है क्यों भावी? बोलो भावी, वो कुछ नहीं कर रही, यह सवात्म का खेल मैंने रचा है तुम्हारी भावी और सोनु को बचानी के लिए, वो खूनी तो पुरे परिवार का ही खून कर देना चाहते थे लेकि उनकी गलते से दोनों बच गए, अब अगर उने मालम हो गया कि दोनों जिन्दा है, तो यह इने भी खतम कर देंगे तो क्या सूरज के परिवार वालों ने आप पते नहीं की थी? जी नहीं, यह सब उसने अवभा फैलाई थी, कि अनलों न खुदखुशी की है क्या? बावी, बावी, यह सच है? सूरज, जब से इसने अपनी आखों के सामने अपने परिवार का खून होते देखा है, तब से इसकी दिमागी हालत खराब हो गई है बहुत कम बोलती है, लेकिन बेटा, यह बात सच है एपगवार, कम से कम भावी उसनोल जिन्माइप हमने केसी को नहीं मारा, किसी का खून नहीं किया तो किस नहीं किया को? बोलो भावी, कौन ने खुली, बोलो यह एहाँ, यहाँ आता है, कल भी आया था, कल भी आया, कौन आता है, किसकी बाद कर रही हैłeं, कल खुन आया था याँ पर पसा नहीं से, सूरज, तुमने आज कल में कोई डॉकिमेंट साइन की थै यहाँ, डॉकिम्म्त? हाँ? नहीं, सर, नहीं. तो फिर ये तुम्हारे अंगोटे बें एंग कहांसे हैं? हाँ? एंग? पता नहीं, सर, क्या जी? नहीं, पता. नहीं, पता, सर. पता चल जाएगा. नहीं, पता. औरे, क्या हुआ शाशंग भाई? ऐसे अचानलक मुझे क्यों बलाया है यहाँ पर? CID के अफसरों को कुछ जरूरी बात करनी है हम लोगों से. यह लोग, आगे. आये, सर. हम लोग आपी का इंतजार कर रहे थे. ब्रोकर की लाश और सूरज के बारे में कुछ पता चला? हाँ, वो ब्रोकर और सूरज, वो दोनों मर चुके हैं. क्या? क्या? हे बगवान, एक सूरज जी तो बचा था उस परिवार में. और वो भी मर गया. लेकिन सर, यह सब हुआ कैसे? एक्शली, ब्रोकर और सूरज की किसी बात पर लडाई हुई और दोनों ने एक दूसरे का खोन कर दिया. लेकिन आपने हम सब को यहां किसलिए बुला है? देखिए, हम लोग आपको यह बताने के लिए आए हैं, कि वो बंगलो हॉंटेट नहीं है. बलकि बहुत समय से खाली रहने की वज़े से, उसमें एक आदम खोर आदमी रहता था. आदम खोर? आप लोगों की वज़ा से, अब इस कॉलिणी में हम लोग चैन से रह सकते हैं. हाँ साव, पिछले तीन सालों से डर डर के जैसे तैसे दिन गुजार रहे थे हम लोग यहां पर. आदम आप डरने की कोई जोरुवत नहीं है, सब लोग निड़े रोके रहे हैं, किसी को कोई खत्रा नहीं है. अन्यवार. या, थैंक्त. तीन साल. तीन साल लग गया मेरे प्लान को काम्याब होने में, लेकिन आखिरकार वो हो ही गया, जो मैं चाहता था. अब ये हवेली मेरी है, हमेशा के लिए मेरी है. हैं! कौन है? किससे दर्माजा बन्किया? अरे, खोलो दर्माजा! कौन है? अरे, दर्माजा खोलो! क्यों दर्माजा बन्किया? अरे कुछ है? कुछ है आपर? कुछ है? मैं आत्मा वात्मा नहीं मनता? तुमनोग जानते रही हो? मैं बहुत खतरनाक आप्भी हूँ मुझसे अहुश्यारी बत करना सब्ज़े? कुछ है? सब्दे हो? हुआ! उकर! सोनू! उकर! मुझसे उचारो ना मैंने तो तुझे उपर भेज़ दिया ता तु वात्मस कैसे आ गया? मतलड… मतलब तु सोनू के आत्मा है? है! हट! मुझसे उचारो ना? मुझसे उचारो ना… इिज鹅! हुदिनी जो तारूनावनावन पुछाओ! सूरज! अरे, सूरज मुझे बात करें! मुझसे गल्ती होगी! मुझे नहीं मालता कि मरने के माल आत्मा बढ़के तुम भापस आजाओगी! माल कर दो भाया मुझसे! मैं तो हमें भी माल डाला था, शशंक! मुझसे बूल होगी! लालज में आकर मैंने पूरे परिवार को मार दिया! मुझे लगा कि कोई बारिष नहीं होगा! तो सारी दॉलत यह हमेली सब मेरी हो जाएगी! मुझे भाग करता! आत्मा नहीं, शशंक! तुम्हारे गुना तुमसे बल्ला ले रहे हैं! चाहे कितनी भी हुश्यारी कर दो! गुना कभी छुपता नहीं! तुम्हारे गुना नहीं हो! और इसकी सजा तुम्हें उगतनी होगी! मेरा ही प्लान था कि सूरज को अवेली में बुलाकर उसका खूण कर देगे! मैंने और उस ब्रोकर ने बिलकर सूरज को मार दिया! लेकन सूरज मरा नहीं, वो सिर्थ बेहोश हो गया! मगर तुम लोगों को लगा कि वो मर गया! हाँ, हमें भी ऐसे ही लगाता! फिर अचानक से वो ब्रोकर गिर पड़ा, उस पर अलमेरा गिर पड़ी! और वो मर गया! मेरी समझ में नहीं आया कि मैं क्या करूँ! और मैं यहां से निकल गया! इसके बाद प्रभा ने बेहोश पड़े सूरज को पहचान लिया! और फिर सूरज को बेहोशी के हालत में खीच कर अलमेरामे चिपा दिया! प्रभा फिर से आयेगा और सूरज को मार डालेगा! और फिर वो आदम खुरे सावेली में घुश किया और प्रोकर की लाश को अठाके ले किया! शचंक तुम ने एक गल्ती करती! सूरज को मरा हुआ समझ कर उसकी प्रॉपरटी के पेपर पे उसके अंगुठे का निशान ले लिया तुम्हें और जब हमने देखा कि सूरज के अंगुठे पे स्याही का निशान है तो खुनी को पकड़ने के लिए हमने खबर फैला दी कि सूरज भी मर गया और तुम हमारे जाल में फज गए हैं बड़ी हवेली के लालस ने तुम्हें जेल के काल कोटी तक पहुचा दिया है और अब कानून का फैसला तुझे फासी के तकति तक पहुचाएगा झाल से तकति हैं